आपके मनुर्ण चन पर अब नहीं लगेगा कोई भी साप्लस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करिए साप्लस के यूट्यूब पेज को ए ए ए ए एक मिट बड़ा बाई आपके डाइरी में से शब चोरे हो गया है क्या? या लीला भाभी के पापा ने नव नंबर के वज़ाए दस नंबर के जूते खरीद लिये हैं नहीं तो फिर आपका चेरा हेमल के जैसे सूखा क्यों है या? रवीन बाई ए तू चुपरे ना मुड़ा बाई मैंने आपको सिस्टर अरवीन कहा और ये नाटक वाले ने आपको सला देने की जूर रख की फिर भी आपने कुछ नहीं कहा मैं एक बहुत बड़ी उल्जन में फसक्या हूं प्रवीन बहुत बड़ी उल्जन में मैं इस घर की बड़ी बहु हूँ वागी घर चलाने के तौर तरीकों का सबसे ज्यादा तजुर्बा मुझे है लीला कॉंग्रैजूलेशन्स इस घर की उत्राधीकारी तो तू ही बनेगी अब वक्त आ क्या है पंजाब का पानी दिखाने का इस घर की डोर तो बात तेरे हाथ में ही सोपेगी और डोर मतलब दरवाजा नहीं औरे मैं अपने आप से ही क्यों क्लियर कर रहे हूं आप आप सोजा दीश्या जल्दी सोजा बेटा मुझे बाकी आगिया का प्यालन करने जाना है यह थपड़ वाले बाबा मेरी लाज रखना है आप कुम आण डॉक्टर शिल्पा तुम्हें एक अच्छी डॉक्टर तो होई आज साबित कर दो कि तुम्हें एक अच्छी लीडर भी हो जो इस घड की सत्का को आसानी से चला सकती है अगया है पड़ाने बाबा की जैंग करें कर दो झाल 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 प्रामीन भाय कि आई पिछले दो गंडे से घर के अरते दिखाई नहीं दे रही आगा आज का जोग अरविन की आपको देखने के बाद भी सुबट शुबट गारा यह गर के आरते दिखाई नहीं दे रही है मोटा भाई एक रिक्वेस्ट है अगर आप बुरा ना मने तो वो आज नर्शी का का बीमार है न तो घर की सारी औरते बुजी है इसलिए नहाने के बाद खुदी अगर तॉलिया सुबह तुम मोटा भाई को सब का तॉलियाद होने के लिए कह रहा है और वो भी UW के साथ ठीक है एक मिट्ट मुड़ा भाई आपकी डायरी में से शब चोरी हो गए है या लीला भाभी के पापा ने नौ नंबर के वजाए दस नंबर के जूते खरीद लिये है नहीं तो फिर आपका चेरा हेमल के जैसे सूखा क्यों है रवीन भाई ए तू चुपरेना मुड़ा बाई मैंने आपको सिस्टर अरविन कहा और ये नाटक वाले ने आपको सला देने की जूर्रक की फिर भी आपने कुछ नहीं कहा मैं एक बहुत बड़ी उल्जन में फसक्या हूं प्रविन बहुत बड़ी उल्जन में उल्जन बताईये मोड़ा बाई क्या उल्जन मेरा बॉस मुझे रीजिनल मैनेजर बनाना चाहता है क्या लिला मावी एक मेरी रूक रूक तो सही प्रविन तुम मुझे पता ही था बताया तो उल्जन प्रॉब्लम ना बदल जाएगी बात पूरी सुनता नहीं है तू और अचा-चा मोड़ा बताईये कि पूरी बात क्या है वह मतलब मेरा बॉस मुझे थ्री बेडरूम वाला एक एसी बंगलो दे रहा है तो उल्जन क्या है मोटा बाई और सैलरी में 30 परसंट बरहुतरी के साथ साथ ड्राइवर के साथ एक एसी गाड़ी भी दे रहा है ओ हो मोटा बाई अब आपसे उल्जन पूछ रहे तो आप यूज दिये जा रहा है और वो भी मायूस हो गर उल्जन यह है है मलकी वो मेरा बॉस यह सब मुझे यहां नहीं बैंगलोर में दे रहा है यह कोई उल्जन यह मोटा बाई बटा बट सामान बादी है हां लिए भाभी सुम परवें उसे मत बता ना वरना सामान भी नहीं बांदेगी और ऐसे ही गर से निकल पड़ेगी यह जित करके के नया सिरे से जिनगी शुरू करेंगे तो सही भी तो है मोटा भाई आपकी जि कि यह मोटा भाई हर्शद पांच साल लंडन में रहा लंडन में उतनी दूर क्या वहां से अलग हो गया है मोटा भाई आप तो यहां जा रहे हो बैंगलोर है दो गंडे का रास्ता है प्लाइट पकड़ के आते जाते रहे ना आठ पचास की छूड जाए तो आठ पच्पन की पकड़ लेना आठ पच्पन की कोई फ्लाइट नहीं है प्रवेंट नौ पैंथिस की अधिस फ्लाइट पकड़ लेना साटड़े आना मंडे चले जाना और आप प्लाइट की टिकेट बिजवाएंगे दो मैं या जाओंगा तो बैंगलोर में अगर मेरा बिजनेस सेटल ह हो गया तो फिर तो हम आते जाते रहेंगे है ना तू जानता है प्रविट शाम को ऑफिस घर वापस आते वक्त ट्रेंस उतने के बाद पार्ला स्टेशन से घर तक मैं पैदल क्यों आता हूं ताकि मार्केट से बच्चों के लिए ताजे फ्रूट्स ले आ सकोंगा वहां फ हां मगर पर पर मासे दूर नहीं रह सकते हैं हम सब जानते हैं मोटा भाई लेकिन बाग के लिए तो रह सकते हैं आपको याद है हर्शक भाई ने जब बाग को 3BHK का फ्लैट दिया था तो आपको दुख हुआ था कि आप बाग को कुछ नहीं दे पाए और वो वक्त आगय है मोटा भाई अरे कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पड़ता ही है हां मोटा भाई आप थंडे दिमाग से सोचिए बास से बात कीजिए लीला बाभी से बात कीजिए स्टाप्लास के यूट्यूब पेज पर आने के लिए आपका धन्यवाद अपने फेवरिट शोज देखने के लिए सब्सक्राइब तो स्टाप्लास यूट्यूब पेज और हिप तो बेल आइकन